चलिए सब से पहले आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद कि आपको इतने सुबह में आये हैं एक करीब पिछड़ा का गेटा को आवाज को पूरे दुनिया तक सुनानी के लिए इसलिए दिसेश तोरके आपको धन्यवाद देता हूं मैं साथ ही जो कलतक हमारे विधायक थे उनको भी सुबकामना देते हैं कि वो कलतक हमारे साथ थे वो फिर अपने मिर्णे बदले ने भारतिय जन्ता पार्टी को भी सुबकामना देते हैं कि 24 विधायक बनाने में सनरीचा माल्छा Best मृ kosam था और हम लोगों मिल अंको 24 बिधायक भनाएं का और उसके बाद भी बिहार में दो नमर की पार्टी बनी बाद हुसके बाद एक मिलाने के बाद होगे DR बदल 007 हो गए और बिहार का एक नमर्ड का पार्टी इध बड़ी बन गए जो पार्टी देश का दुनिया का सबसे बड़ा पार्टी वो पार्टी कही न कही एक पिश्रा के बेटा मल्ला के बेटा के सहयोग से 24 पहुचे और 24 से 77 पहुचे और इसके लिए मैं विशेश तोर पे भारती जन्ता पार्टी को बढ़ाई देता हूँ कि आप बिहार के सबसे बड़े पार्टी आप अने हैं इसके लिए बढ़ाई देता हूँ और विशेश तोर पे भारती जन्ता पार्टी के परदेश अधाख संजेज जैस्वाल जी को भी बढ़ाई देता हूँ कि आपने बहुती अच्छा काम किया है लिकिन मैंने कर उनका प्रेस कॉंफेंस सुना उन्होंने बहुत ही जो बात उनको नहीं बोलना था उन्होंने बोला बहुत जूट बोला जबकि वो ना तीन में थे ना तेरा में थे जब मेरी क्षऑ डील हुआ यह डील सिफ फसेसरी दो लोगोगों को पता है एक सनफ पंपल पेतना है और एक देजर देशक के गिड़ा मंत्रिरी श्री अमीस साजी को होगी पता है कि बंद कमरे में क्या डील हुआ यहां तक कमरे के बाहर भी रहने का सौभा के संजे जैस्वाल जी को पराप्त नहीं हुआ था क्योंकि कमरे के बाहर भी खरा होके कान लगा के सुने और बिहार में किसी भी नेता को ये सौभा के पराप्त नहीं हुआ था कुछ जानकारी नित्यामेंदराई जी को या हमारे मंगल पांडे जी को थे कि किस तरीक से दिल्ली में क्या बात हो रहा है ये जानकारी उनको थे तो इसलिए वो क्या डिल हुआ इतना जूट फैलाने का आप सकता उनको नहीं था उन्होंने तो वीनर बन गया तीन विधायक को लेकर बिहार का सबसे बरा पाटी बनी गया तो उनको जूट बोलने की क्या आप सकता है तो इसके लिए मैं भारती जन्ता पाटी को भी सुब्कामना देता हूं हमारे विधायक जो गए हैं उनको भी सुब्कामना देता हूं और मैं आपको बता दू कि मैं 18 साल की उमर से मैं संघर्ष कर रहा हूं अपनी जिन्दगी में संघर्ष करके मुंबई जैसे सहर में जहां पर रहने के लिए घर नहीं था जहां पर अपने आपको फ्रेस होने के जगह नहीं था पब्लिक सोचाले में जाना पड़ता था ऐसी जिंदगी मैं ने जिया है फूट पार्ट पर अफ़ना खाया है और वहीं से मैंने संघर्ज करके मुंबई जैसे सहब में भी अपनी एक अच्छा मुकाम मैंने बनाया उसके बाद बिहार में आया अपने लोगों को हक अधिकार के लिए मैंने देखा कि हजारों समस्या है जहां हजारों समस्या वहीं पर मेरा भी जन्म हुआ था लेकिन मैंने सोचा कि हम मुझे मेहनत करना था मैंने किया और मेहनत करने के बाद 2020 में अच्छी तरीके से एक मकाम मिला मानि मुख्मंद्री नितिस्कुमाजी के नित्रुत में बिहार में काम करने का मुखा मिला और लोगों को यह हजब नहीं हुआ तो उन्हें देखे कि यह व्यक्ति संघर्ष के दम पर जब हमें 11 सिट देने पर मजबूर कर सकता है तो यह लड़का आने वाले समय में बहुत मेहनत करेगा और साइद 11 सिट पर इनकी समझोता नहीं होगा साइद 100 पर समझोता हो तो उन्होंने यह देखा कि इसको कैसे रोका जाए तो उन्होंने रोकने का काम किया है और हम तो कुछ भी हाथ में नहीं था जीरो में था संघर्ष करना में ने सीखा और संघर्ष के बदरद मैं यहां पर आया हूं क्या मैं अपने समाज के लिए आरक्षन मांग रहा हूं मैं गुना कर रहा हूं क्या मैं यह पिछला स देश में जाती का जन्गनना हो उसके लिए मैं क्या गुना कर रहा हूं तो मैं हर चीज में मुखर के अपनी बात को रखता था मैं अपनी काम को कर रहा था लेकिन लोगों को लगा कि ये बड़ा हीरो हो जाएगा काम करेंगे कली हमने वेदिया में करवरा सरया मन है तीम तो एरतालिस एकर का जो बीच साल से विभाग प्रियास कर रहा था कि ये विभाग में ट्ांसपर हो जाया लेकिन मैंने कली कैमिने से पास कराया और विभाग में हमने ट्रांसपर किया वो मन में जील में कम से कम 10,000 परिवार का घर गुजर बसर होता है खास करके मचवारा भाइका तो मैं उनके लिए काम कर रहा हूँ आज बिहार में 32,000 तलाब है जिसमें से 15,000 तलाब से अधिक तलाब पे कबजा हो चुका है अतिकर्मन हो चुका है मैं उसके लिए प्रयास और मैं मजगूती से आगे बर रहा हूँ मेरी जिन्दगी में तो बचपन से ही संगर्स है जो आज हुआ है ऐसी पात नहीं था कि मुझे अंदाजा नहीं था मुझे सब पता था कि मैं जो लड़ाय लड़ रहा हूँ उसमें कुछ भी हो सकता है कुछ लोग चाहते हैं कि मै मैं ऐसा अगली बना कर रखूँ कि जिनको मैं बोलू कि उठो उठेंगे बोलूंगा वैठो तो बैठेंगे तो यह पहले हुआ करता था किसी कालखंड में समाज में कुछ ऐसे नेता था जिनको अपने आप पर भरोसा नहीं था इसलिए वह ऐसे करते थे कि किसी कहने पे संद्व मल्ला को जानने लगा अब मैं भी इसलिए में कहता हूं गर्व से कि मैं संद्व मल्ला हूं पुरे देश में निसाथ का बेटा हूं उनके हग अधिकार के लड़ाय लगते रहूंगा आप सबको पता है कि अगर मैं उनकी बात मान लेता तो साधिये नहीं होता आज हम Sindal BPAB का होना था लेकिन उन्होंने नहीं किया उन्होंने अपने मन से अपने 183 का नां का गोष्णाब लड़ा और आपको देखा कि चार महना une पार्टी के लोग किस तरीके से वेज़जद करते रहें नंके जान्सक किस तरीके से अवज़र्वात करते मैं सुनते रहा क्योंकि मुझे उहां पे चुनाव लड़ना था आज हमें लोग टार्गेट कर रहे कि आप उत्तर परदेश में चुनाव लड़े देश के परधान मंत्री जी के लेके विरोध किये तो भाया आप बताईए मेरा जो हक अधिकार है वो मैं किस से मांगूगा मै मैं में जाके मांगू या मैं रहाल गांदी जी से मांगू देश के परधान मंत्री नहें रमोधी जी है उनको लगता को परधान मंत्री जी उनके है लेकिन उनको यह नहीं पता है कि देश के परधान मंत्री जी पूरे 140 तोड़ देश के जनता का परधान मंत्री है वो हमार भाई भी पर्धान मत्री है